नमस्कार, चलिए आपकी पाम का एनालिसिस करते हैं, क्या कुछ आपकी पाम बताती है। देखिए, सबसे पहले आपके सारे सवाल को मैं ले लेती हूँ। आपने सवाल किया है ना कि प्रॉब्लम है, हार्ड वर्क करने के बाद भी उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, देखिए आप बने होते हैं बड़े चीज़ों के लिए, अगर आप छोटे चीज़ में एफर्ट डालते हैं तो आपको सक्सेस कम मिलेगी। जैसा कि आपने लिखा, आप कंफ्यूज बहुत अधिक होते हैं, तो मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आपके हाथ में क्लियर इंडिकेशन है, आप किस क्षेत्र में जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा सफलता मिलेगा। ठीक है, आपने बोला इस बार यूपीएससी लास्ट अटेम्प्ट दूंगा, मेहनत भी कर रहा हूँ। देखिए, आपने यूपीएससी का दिया है, अगर आप मेहनत करते हैं तो आपके हथेली का इंडिकेशन से स्पष्ट हो रहा है आपका इस बार हो जाना चाहिए। अब मैं बताती हूँ किस बेस पे मैं बोल रही हूँ। देखिए, सबसे पहली बात तो आपकी जो फिंगर है, ये फिंगर ये फिंगर दोनों बैलेंस है। बुध की फिंगर भी काफी अच्छी है, sun line स्ट्रांग है। और दूसरी चीज, आपकी जो चंद्र माउंट से थोड़ी सी लाइन, ऐसे तो आपका यहाँ से टच करके निकला हुआ है, बट थोड़ी सी टच चंद्र को भी, जो कि पब्लिक सेवा को बताती है, वो लाइन आपके बिल्कुल एकदम से आपके Shani mount पे गया है। ये चीज हो गया। उसके बाद रिंग ऑफ सोलोमन भी है आपके हथेली पे, और गुरु भी अच्छा है। रिंग ऑफ सोलोमन तो आपको जो लगता है ना कि होने वाला है वही चीज एग्जैक्टली होता है। अगर आपके हथेली में गुरु अच्छा हो, सूर्य अच्छा हो, बुध अच्छा हो और शनि अच्छा हो, ठीक है, और साथ ही साथ सबसे अच्छा मंगल हो, दोनों मंगल, तो आप कौन सा जॉब करेंगे? या तो आप डिफेंस में कोई ऑफिसर ग्रेड का जॉब करेंगे। अगर आप सिविल सर्विस का ले लेते हैं तो आप वैसे ही एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे जो भी जनता को तरह से रूल करने वाला, जो कि बड़े पोस्ट का जॉब होता है, आईएएस, आईपीएस, यूपीएससी वगैरह, इन्हीं सब में आप अच्छा से कर सकते हैं जॉब। ठीक है, ये आपके हथेली में बहुत स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन है, आप इसमें तैयारी करेंगे एकदम से होगा। आप बोल रहे हो ना कि आपने छोटे लेवल का आपने सी ग्रेड का जॉब कर रखा है, गवर्नमेंट है, बट वो नहीं हो रहा है, कैसे होगा? आपका जो ये एरिया है, जब ये एरिया उभरा हुआ होता है तो ऐसे जातक अगर व्यापार करें तो बड़े इंडस्ट्री डालेंगे तभी सक्सेस होगा। अगर छोटे मोटे दुकान करके बैठ जाएंगे तो नहीं होगा। उसी प्रकार से आप अगर सी ग्रेड का जॉब, डी ग्रेड का जॉब करेंगे तो आपको उतनी अच्छी सफलता नहीं मिलेगी, लेकिन वहीं पे आप ए ग्रेड का जॉब करेंगे तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो आपके हाथ की कंडीशन देख के क्लियर है कि आपको ये हो जाना चाहिए। ठीक है, और हाँ, आपका और सवाल है ना, चलिए और सवाल को ले लेते हैं। और दूसरा सवाल है आपका, कंफ्यूज आप बहुत अधिक होते हैं। हाँ, तो कंफ्यूज आप होते हैं, लेकिन ज्यादा दिन तक कंफ्यूज रहेंगे नहीं। बस आप जो भी अपर पोस्ट का जॉब है ना उसको आप कीजिए, या फिर कहीं भी लीडरशिप टाइप में वो जॉब कीजिए तो है। और ऊपर से ये we symbol बनना, ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज होती है sun mount पे। तो मैं तो हंड्रेड परसेंट एक तरह से बोल सकती हूँ, अगर आपकी मेहनत सही रही तो बिल्कुल ये जॉब आप ले लेंगे। दूसरा है क्या, मैरिज लाइफ आपकी कैसी रहेगी? तो गुरु अच्छा है तो डेफिनेटली मैरिज लाइफ अच्छी रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। गुरु अच्छा है, शुक्र अच्छा है तो मैरिज लाइफ काफी अच्छी रहेगी। लव लाइफ कैसी रहेगी आपकी? तो देखिए, लव लाइफ के लिए साइड व्यू देखना मुझे पड़ेगा, बट लव लाइफ भी अच्छी है, Heart Line अच्छी है तो लव लाइफ ऑब्वियसली अच्छी ही रहती है। मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ, देखिए मेंटल और फिजिकल हेल्थ भी आपका अच्छा रहेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। चैलेंजेस तो लाइफ में आएंगे ही, क्योंकि सन स्ट्रांग है तो आप रिस्क लेंगे ही लाइफ में और आगे भी बढ़ेंगे और रिस्क में सक्सेस भी होगा। नेम फेम भी बहुत अच्छा मिलेगा। फ्यूचर के बारे में आपकी पूरी पाम को एनालिसिस करके मैं बताती हूँ फ्यूचर में क्या कुछ होने वाला है और पास्ट में थोड़ी बहुत जानकारी। तो चलिए शुरू करते हैं, आपके पूरे पाम का एनालिसिस करते हैं। तो सबसे पहले आपकी हथेली स्क्वायरी हथेली है। जब भी हथेली आपकी स्क्वायरी हो जाए तो डेफिनेटली ऐसे जातक बहुत मेहनती होते हैं। मेहनत तो आप करते हैं, आपने जैसा कि बोला भी है, मेहनत आप जरूर करते हैं और मेहनत रंग भी लाती है आपकी। मेंटली वर्क बहुत ज़्यादा करते हैं, लॉजिक के साथ कोई काम करते हैं और फिजिकली वर्क भी करते हैं। ईमानदार होते हैं, सदाचारी होते हैं, सिस्टमेटिक होते हैं, आईक्यू काफ़ी अच्छा होता है और सामाजिक प्राणी होते हैं, ठीक है। उसके बाद फिंगरें आपकी लेंथ में अच्छी है, ना बड़ी है ना छोटी है। तो इसका मतलब हो जाता है कि अगर फिंगरें आपकी अच्छी हो तो फिंगरें आपकी देख पा रहे होंगे जिस तरह से आप, आपकी जो फिंगर है ना अच्छी है, तो एनालिटिक पर्सनालिटी होता है, मतलब कोई भी चीज़ को बहुत ही तह तक में एनालिसिस करके उस काम को करना। इसी तर्क वितर्क में कभी-कभी मौका हाथ से आपका चला जाता है। तर्क वितर्क करना है बट कम करना है, जब सामने चीज़ें दिख रही है तो फिर क्यों उसमें ज़्यादा घुसना है, है ना, इस चीज़ को दिखाता है। और आपके जो नोट्स हैं सारे क्लियर हैं, तो स्पष्टवादी इंसान होते, मुंह पे बोलने वाले, साफ-साफ बोलने वाले, साफ-साफ सुनने वाले। और सारे फिंगर पे आपकी खड़ी लाइनें मुझे दिख रही है, तो खड़ी लाइनें एडजस्टेबल नेचर को बताता है। देखिए इस तरह से। और सारे जो है ना आपके ये पोरबा बहुत स्ट्रांग है, प्लस आपका मंगल स्ट्रांग है। ये पोरबा आपके फिजिकली स्ट्रेंथ को बताता है, ये, ये मंगल भी आपके फिजिकली स्ट्रेंथ को बताता है। तो फिजिकली आप सब दिन फिट रहेंगे, जल्दी कोई बीमारी वगैरह आपको अटैक नहीं कर पाती होगी, ठीक है। उसके बाद चलिए आपकी फिंगर की सेटिंग देखते हैं। देखिए फिंगर की सेटिंग कितनी अच्छी है आपकी, इसी से पता चलता है आप गुरु जैसे आप या बहुत अच्छे जज बन सकते हैं, बहुत अच्छे प्रोफेसर, गवर्नमेंट प्रोफेसर बन सकते हैं आप, बहुत अच्छे जज, बहुत अच्छे काउंसलर, एडवाइज़र, और जैसा कि आप यूपीएससी वगैरह करना चाहते हैं उसमें क्रैक आराम से आप कर सकते हैं। थोड़ी मेहनत में ही आपकी भाग्य बहुत अच्छी है, आप कर सकते हैं। आप किस एज में करेंगे ये भी मैं आपको बता देती हूँ। देखिए ये जो है ना लाइन यहाँ से निकल के इधर को गई है, तो ये एज हो गया आपको 35 के राउंड आप ऐसी अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आएगी ही आएगी। 35 हो या फिर एक दो साल आगे हो जाए तो इस तरह से देखिए यहाँ पे ये लाइन भी है, तो आपको बहुत कुछ अच्छा अचीव होने वाला है। चलिए अब फिंगर को देखते हैं। सबसे पहले आपकी गुरु की फिंगर देखिए, गुरु की फिंगर की लेंथ बहुत अच्छी है आपकी, और गुरु की फिंगर और सूर्य की फिंगर की लेंथ अच्छी है, ये परफेक्ट मैच बोला जाता है। और ऐसे जातक में दोनों चीज़ का संतुलन होता है। थोड़ी सी अगर ये बड़ी भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं होती। बहुत अच्छी लीडरशिप क्वालिटी आप में है, महत्वाकांक्षी बहुत अच्छे हैं आप, एम्बिशियस लाइफ में हैं, लीडरशिप क्वालिटी अच्छी है, दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पारिवारिक सुख, संतान का सुख, हर सुख आपको लाइफ में मिलेगा। आध्यात्मिक भी हैं बट अंधविश्वासी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी गैप है, ये इंडिपेंडेंट नेचर को बताता है। उसके बाद यहाँ पे भी आप देखें, यहाँ पे भी ये जो है ना थोड़ा बड़ा है, तो एकांत रहना, मेडिटेशन करना अच्छा लगता होगा, एकांत रहना अच्छा लग, कोई भी चीज़ डिसिप्लिन के साथ करना अच्छा लगता होगा, गंभीरता से कोई भी चीज़ को सोचना, सीरियसनेस नेचर को दिखाता है, यानी कि शनि भी अच्छा है आपका।
उसके बाद सूर्य का फिंगर अच्छा है तो नेम फेम बहुत अच्छा, क्रिएटिव टैलेंट बहुत अच्छा रहेगा। नेम फेम तो मिलेगा ही मिलेगा, ऑब्वियसली मिलेगा आपका, क्योंकि नुकीला है आपका सूर्य का फिंगर, तो क्रिएटिव भी होंगे आप। बुध की फिंगर बहुत अच्छी है तो प्रेजेंटेशन आपकी बहुत अच्छी, कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी। उसके बाद अट्रैक्शन भी काफ़ी अच्छा होगा, काफ़ी अट्रैक्टिव भी होंगे आप, प्लस कॉन्विंस करने की स्किल बहुत अच्छी होगी, मार्केटिंग स्किल वगैरह बहुत अच्छी होती है, है ना, अपनी बातों को खुल के रखना। थंब आपकी सारी फिंगर की कंपेरिजन थोड़ी छोटी है, प्लस 90 डिग्री है, तो देखिए डिटर्मिनेशन पावर बहुत अच्छा है और हल्की कर्व है, एडजस्टेबल नेचर को बताता है कि आपको पता है कहाँ पे हमें आगे जाना है, कहाँ पे मुझे बैक करना है, तो ये नेचर बहुत अच्छी होती है। आपका हाथ देख के मुझे सच में बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि आपके हाथ में बहुत अच्छी अच्छी साइन है। उसके बाद बुद्धा आइज भी है तो अच्छे सिक्स सेंस एक्टिव होता है, मल्टी मिलीनियर साइन है। पहला पोरवा से दूसरा पोरवा बड़ा है, जैसा कि आपके हाथ का कंडीशन भी बता रहा है। अगर पहला पोरवा से दूसरा पोरवा बड़ा है तो तर्क वितर्क ज़्यादा करते हैं, जिसको कि आप कन्फ्यूजन बोलते हैं, है ना। एक्चुअली में वो कन्फ्यूजन नहीं है, आप तर्क वितर्क कोई चीज़ को बहुत ज़्यादा करते हैं। तो ठीक है, तर्क वितर्क करना अच्छी बात है, बट उतने ज़्यादा नहीं कि तब तक तर्क वितर्क करते रह जाएं और मौका निकल जाए, है ना, फॉर्म भरने का डेट निकल जाए और हम सोचते रह जाएं, तो ऐसा नहीं है। अगर आपको मान लीजिए यूपीएससी नहीं हुआ एक परसेंट के लिए, तो आप जज वगैरह अपर पोस्ट का जो भी जॉब होता है वो आप ज़रूर आसानी से ले सकते हैं। उसके बाद आपका थंब भी स्ट्रांग है, तो थंब स्ट्रांग होने से डिटर्मिनेशन पावर अच्छा रहेगा। चलिए आपकी अब माउंट को देखते हैं। तो सबसे पहले आपके गुरु के माउंट को देखिए, गुरु के माउंट पे क्लियर कट ये रिंग ऑफ सोलोमन है ना, ये देखिए यहाँ पे भी, और Cross भी है। तो Cross होने से दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। रिंग ऑफ सोलोमन होने से आध्यात्मिक नेचर के होते हैं, दान पुण्य करने वाले होते हैं, दयावान होते हैं और बहुत ही ज़्यादा सिक्स सेंस एक्टिव होता है, इंट्यूशन पावर जिसे बोलते हैं बहुत स्ट्रांग होता है। यहाँ पे Triangle होना ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ होती है। ऐसे लोगों से अपॉइंटमेंट लेके लोग मिलते हैं जिनके भी Guru mount पे अगर Triangle हो जाए तो ये बहुत अच्छी साइन होती है। तो ऐसे ही जॉब आप करेंगे जिसमें कि अपॉइंटमेंट लेके आपसे लोग मिलेंगे, तो उसमें भी माइंड लाइन के ऊपर बन रहा है, तो माइंड से बहुत स्ट्रांग, माइंड के द्वारा सक्सेस दिखा रहा है, ठीक है। उसके बाद आपका देखिए Shani mount दबा हुआ है, Shani mount दबा हुआ रहना ही अच्छा है, आलस बिल्कुल नहीं होता है ऐसे जातक में। उसके बाद आपका Shani mount पे यहाँ पे है तो ये थोड़ा कंजूस नेचर को बताता है, सेविंग करने वाले नेचर को बताता है। भले किसी के पास कुछ ना हो लेकिन आपके पास जरूर कुछ ना कुछ बैंक बैलेंस रहता होगा, इस चीज़ को दिखा रहा है। उसके बाद एक से अधिक लाइनें हैं तो घर में एक से अधिक सोर्स ऑफ इनकम को भी जनरेट करता है। उसके बाद देखिए आपका सूर्य माउंट, क्या सूर्य माउंट है आपका। देखिए एक तो सूर्य का सेटिंग भी अप है जो कि अच्छी बात होती है। उसके बाद बेसिक नॉलेज भी काफ़ी अच्छी है। उसके बाद सूर्य पे Triangle भी बहुत अच्छा है। उसके बाद इससे मिलके एक square बन रहा है, तो मतलब आपके लिए तो यूपीएससी वगैरह बहुत छोटा चीज़ है। मैं बोलूँगी तो आपको लगेगा कि मैं बहुत ज़्यादा आपको वो कर रही हूँ, लेकिन बहुत छोटा चीज़ है। बस आपका कहीं ना कहीं मेहनत या फिर किसी तरह का कुछ कमी है जिस वजह से आपने अभी तक नहीं किया, हो जाना चाहिए। आप बहुत स्ट्रांग आपका है। उसके बाद आपका खड़ी लाइनें, ये, ये नेम फेम वाली भी लाइनें हैं और खड़ी लाइनें भी, तो सब कुछ आपको मिलेगा।
और किस एज में मिलेगा तो मैं आपको 35 के बाद, अगर आप 35 के हो गए हो तो बस एक दो साल अब बहुत हो गया, इस पीरियड में आपको ये सब चीज़ मिलेगा। उसके बाद इस पर मल्टीपल रेखाएं हैं जो कि हीलिंग क्वालिटी होता है। आप में बहुत सारे लोगों का दुख दूर करने की क्वालिटी है, चाहे बोल के, चाहे पैसे से, चाहे खाना से, चाहे कपड़ा से, किसी ना किसी चीज़ से आप उनका मदद करते ही होंगे लाइफ में, ताकि लोग आपके पास आके अपने दुख को दूर करते होंगे, है ना। Healing quality in short, plus attraction, बोलने का कला काफ़ी अच्छा होगा आप में। उसके बाद देखिए आपका मंगल, मंगल माउंट आपका काफ़ी अच्छा है। देखिए मंगल पे से भी एक रेखाएं आपके माइंड लाइन को टच करेगी। इसी वजह से मैं पहले ही नज़र में पता चल गया कि आप मेंटली कितने स्ट्रांग हो। मेंटली स्ट्रांग होने का मतलब ही हो गया, ऊपर से सूर्य स्ट्रांग होने का मतलब ही होता है कि कोई अपर पोस्ट, एक रेट का जॉब जो कि आप नीचे लोगों को अच्छे से डील कर पाओ, सॉफ्टली डील कर पाओ, बुध अच्छा होने से सॉफ्टली डील कर पाओ आप, है ना, इस चीज़ को दिखा रहा है। तो मंगल इतना अच्छा, तो लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा निगेटिव परिस्थिति में भी अपने आप को एकदम से डटे रखेंगे और बहुत अच्छा अचीवमेंट करेंगे लाइफ में। अंदरूनी मंगल काफ़ी स्ट्रांग है, जिससे बताता है कि स्टेमिना वगैरह बहुत अच्छा है, फिजिकली स्ट्रेंथ, भूमि वाहन घर की तो कोई कमी होती ही नहीं है। उसके बाद देखिए चंद्र माउंट से आपके एक लाइन दूसरा लाइन इस तरह से जा रहा है, तो यही लाइन बताता है आपके जनता के सपोर्ट को। कभी भी पॉलिटिक्स वगैरह में मौका मिले तो आप भाग आजमाना, आपको मिलना है, आपको पॉलिटिक्स में सफलता मिल ही जाएगा, थोड़ा बहुत क्या बहुत ज़्यादा भी मिल सकता है। देखिए आपका मेन कंफ्यूजन का कारण भी है, चंद्र माउंट पे Cross है, तो ये बहुत ज़्यादा निगेटिविटी थिंकिंग देता है और बहुत ज़्यादा तरह से कंफ्यूज माइंड, नींद ना आना, इन सभी चीज़ों का। तो इसका रेमेडीज आप कुछ मत कीजिए, नमः शिवाय का जाप कीजिए और मेडिटेशन कीजिए बस। और उसके बाद चंद्र माउंट से इस तरह से आफ्टर मैरिज सक्सेस को बताता है, किसी लड़की के आने से सक्सेस को बताता है, बर्थ प्लेस से दूर सक्सेस को बताता है। दूसरी चीज़ जनता के सपोर्ट को बताता है। केतु माउंट भी अच्छा है, तो मंगल का गुण, गुरु का ज्ञान अच्छा है। शुक्र माउंट काफ़ी अच्छा है आपका, शुक्र माउंट काफ़ी अच्छा के साथ साथ क्लियर भी है। परिवार की तरफ से कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, परिवार की तरफ से ज़्यादा चिंता नहीं, थोड़ी बहुत तो चिंता रहती है, सबको रहती है ना, थोड़ी बहुत चिंता है बस। हाँ, आपकी जो है मैरिटल लाइफ जो है ना, आपका थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होगा, अंडरस्टैंडिंग का प्रॉब्लम होगा, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, एक चैन है तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं, थोड़ा बहुत अंडरस्टैंडिंग का प्रॉब्लम है। दो बच्चे तो दिख रहे हैं हथेली में। प्लस आप खुद भी अट्रैक्टिव होंगे, सौंदर्यता प्रेमी होंगे और लग्जरियस लाइफ जीने की चाह रखते होंगे, और आपके लाइफ पार्टनर भी रोमांटिक होगी, सुंदर होगी, सपोर्टिव होगी, प्लस लग्जरियस लाइफ आप जिएंगे भी। तो ये बहुत अच्छा माउंट है। राहु भी आपका अच्छा है, राहु पे Triangle है तो सडन धन लाभ, विदेशों से धन लाभ, शेयर मार्केट वगैरह में धन लाभ के योग को बता रहा है। उसके बाद आइए आपकी Heart Line. देखिए आपका Heart Line कितना अच्छा है, एकदम से शनि और गुरु के बीच से निकला हुआ है। जब भी Heart Line आपके शनि और गुरु के बीच से निकले, इसका मतलब शनि का स्वार्थ और गुरु का आदर्श आप में है। स्वार्थी होना यहाँ पे अच्छी बात है और सच्चे होते, इमोशंस को जाहिर करने वाले नहीं होते। आपका कहीं भी हार्ट ब्रेक वगैरह नहीं हुआ है। हाँ, उसके बाद 53 के बाद आपका नेचर डोमिनेटिव हो जाएगा। तो जब नेचर आपका डोमिनेटिव होगा तो जाहिर सी बात है आपको दुख होगा, जब बच्चे बात नहीं मानते हैं, इस तरह से बात नहीं मानेंगे तो उस टाइम आपको इमोशनली प्रॉब्लम 53 के बाद है। उससे पहले हार्टली कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं हार्ट ब्रेक नहीं है, आप अगर किसी से लव वगैरह करते हैं, उसे लव मैरिज के हाथ में कम चांसेज हैं, बट उतने ज़्यादा नहीं है। अगर करते हैं तो वो भी सक्सेस होने के चांसेस बहुत अच्छे हैं, क्योंकि Heart Line आपका बहुत अच्छा है। माइंड लाइन देखिए तो माइंड लाइन भी आपके बिल्कुल आपके Life Line से टच करके निकली है और बहुत सुंदर माइंड लाइन है, गाढ़ा है, अच्छा है और आपका एक तरह से हल्का सा मूव किया हुआ है चंद्र के पर्वत के तरफ और एक माइंड लाइन इधर को इस तरह से टच किया हुआ है। तो कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते होंगे, निगेटिविटी थोड़ी बहुत हो जाती होगी, बट ओवर थिंकिंग करना बताता है और आपका थिंकिंग बहुत अच्छा होगा, प्लस आपका प्रैक्टिकल नेचर होगा, काल्पनिकता भी होगी और नेचर में प्रैक्टिकलिटी भी होती है, है ना, दोनों चीज़ है। तो ये बहुत अच्छा माइंड लाइन है, बहुत अच्छा माइंड लाइन, मतलब कहीं कोई माइंड लाइन पे मुझे गड़बड़ी नहीं दिख रही है। उसके बाद Life Line, Life Line बहुत अच्छी है और यहाँ पे एक ऑफशूट गया है, देखिए ये आपका 38 के एज को बता रहा है, यहाँ पे आपको कुछ बड़ा चीज़ अचीव होगा, है ना। उसके बाद लेकिन आप ये ध्यान देना कि कोई माइंड के डिसीजन के कारण आप एक दो साल उस चीज़ को डिले करेंगे, उसके बाद फिर देखिए एक लाइन गया है, तो इसका मतलब हो गया कि उस चीज़ को आप डिले मत कीजिए। अगर आप आपने अभी जान लिया है कि इस चीज़ को डिले नहीं करना है, तर्क वितर्क करना है बट ज़्यादा नहीं करना है कि टाइम निकल जाए, तो ये ऑफशूट इस टाइम में आपको कुछ अच्छा देगा। उसके बाद देखिए यहाँ से भी एक ऑफशूट निकला हुआ और ये भी आपका लगभग सूर्य और बुध के बीच में गया हुआ, तो ये भी बता रहा है आपको कम्युनिकेशन से पैसे आना, लोगों के संपर्क से पैसे आना, व्यापार वगैरह से पैसे आना या फिर गवर्नमेंट सर्विस से पैसे आना। अगर व्यापार भी करेंगे तो आप इंटरनेशनल मल्टीनेशनल बिजनेस कर सकते हैं। उसके बाद लक लाइन बिल्कुल राहु माउंट से निकला हुआ है, देखिए राहु माउंट से, लेकिन ये जो मूव है ना आपका ये चंद्र माउंट की तरफ है, तो यही पब्लिक सपोर्ट बता रहा है, आफ्टर मैरिज सक्सेस और बर्थ प्लेस से दूर सक्सेस को बता रहा है। तो आप कोई भी पब्लिक सेवा करते हैं तो उसमें ये लाइन बहुत मैटर करता है। और राहु पे तो सडन धन लाभ कभी भी हो सकता है, 36 के बाद आपका बहुत अच्छा योग है। उसके बाद मनी Triangle भी क्लियर मनी Triangle, सुंदर सा मनी Triangle है, तो आप योजनाएं बनाने में तो एक्सपर्ट है। अगर क्वेश्चन में भी रीजनिंग आप बहुत आसानी से सॉल्व कर लेते होंगे, कैलकुलेशन वगैरह बहुत अच्छे से कर लेते होंगे, कैलकुलेशन आपका काफ़ी अच्छा होगा, मैथ्स बहुत अच्छे होते हैं ऐसे ज़्यादा, जिस तरह से आपके हाथ दिख रहा है। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे एक मंदिर का साइन है, तो ये तो आप मंदिर बनवाएंगे, शार्प माइंड को इंडिकेट करता है। उसके बाद आप चतुष्फल में बहुत सारे साइन हैं, देखिए ये साइन आपको मल्टीपल एसेट को बता रहा है, ये जो square का साइन है, यहाँ पे अभी हैशटैग का साइन है, लाइक इस प्रकार से है, तो ये सारे सब जो है ना आपको मल्टीपल एसेट वगैरह का बता रहे हैं, मतलब किसी चीज़ का कमी नहीं होगा आपके पास में। हथेली को देख के तो ऐसा ही लग रहा है, है ना। कंफ्यूजन है तो मेडिटेशन कीजिए और जो भी अपर पोस्ट का एक रेट का जॉब लेने का आप कोशिश कीजिए, बस थोड़ा मेहनत कीजिए और तर्क वितर्क थोड़ा कम कीजिए, कंफ्यूजन होने की ज़रूरत ही नहीं है। आप अगर शिक्षा विभाग में कोई भी जॉब लेना चाहते हैं तो आप आसानी से ले सकते हैं, प्रोफेसर, जज, न्यायिक जॉब लेना चाहते हैं वो आसानी से ले सकते हैं। अगर बिजनेस भी करना चाहते हैं, अगर आप कोई भी बिजनेस, तो इंटरनेशनल बिजनेस आप कीजिए तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। विदेशों से पैसे आने के भी अच्छे योग हैं आपके हथेली में, क्योंकि यहाँ भी एक फिश का साइन का निर्माण हो रहा है राहु माउंट पे, जिसका मुंह है आपके बुध माउंट की तरफ, तो ये भी आपको व्यापार से होने वाले लाभ को बताता है। फॉरेनर के साथ अगर कोई भी कॉम्बिनेशन होता है, आपका कोई भी कनेक्टिविटी बनती है, तो उससे आपको बहुत अच्छे पैसे की अर्निंग होगी। तो I think मैंने आपके हथेली का पूरा विश्लेषण कर दिया। इसके बाद कोई लाइंस, कोई रेखाएं या फिर कुछ सवाल रह गया हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। नमस्कार।